मैं खुशरू आपका स्वागत करती हूँ Akhbar Bani Gossips में। Manisha Rani ने बोला कि Jiya Shankar जो है वो Jad Hadid का यूज कर रही है। हालाँकि मनीषा ने बहुत खुले से Fukra Insaan और एल्विश के सामने ये बात बोली है, पर मेरा तो मन करता है कि कहीं ना कहीं मनीषा को Fukra Insaan को खुले में ये भी बात बोलनी चाहिए कि भाई वो तेरा भी यूज कर रही है, बच के रहा कर उससे। यहाँ पर काफ़ी सारी बातें हो रही हैं, जिया के बारे में बोल रहे हैं कि हाँ, मनीषा बोल रही है कि मैं ऐसा कर रही हूँ गेम में, ये वो गेम के बारे में काफ़ी सारी बातें कर रही हैं। तो यहाँ पर फुकरा बोल रहा है कि भाई वो भी फोकस लेके गई थी, जिया भी फोकस लेके गई थी। इसी बीच में कुछ देर पहले जो है जिया ने Jad Hadid को मना लिया और जिया काफ़ी ज़्यादा रोई और Jad Hadid वापस मान गए हैं। और क्यों मान गए हैं ये सब चीज़ें मैंने बता दिया है, और अगर आप लोग जानना चाहते हो तो आप लोग मेरी वीडियो वो वाली देख सकते हैं। इसी में जो है काफ़ी सारी बातें हो रही होती है। होने के बाद क्या है, मनीषा बोलती है कि ये Jad Hadid का यूज कर रही है, सच बात है, गेम में आगे बढ़ने के लिए। और अब इनको ऐसा लगता है कि जिया के पास कुछ भी नहीं रहा है नया। और इवन Fukra Insaan का भी यही कहना है कि हो सकता है कि इस बार एलिमिनेट हो जाए जिया, पर ऐसा हो नहीं सकता, एलिमिनेट तो वो नहीं होगी डेफिनेटली, जिया एलिमिनेट नहीं होगी, बट फिर भी कि उसके पास सच में कुछ नहीं रहा है। तो यहाँ पर जो है ये सब बातें हो रही होती है और ये बोलती है कि ये Jad Hadid और ये दोनों मतलब कि उसको कोई ना कोई चाहिए कि हाँ बात करने के लिए। अब यहाँ पर ये बात है कि Jiya Shankar actually में Jad Hadid के पास इसीलिए वापस गई है क्योंकि उसने Fukra Insaan के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्राई मारी। Fukra Insaan थोड़ा सा टाइम उसके साथ स्पेंड करते हैं जब मस्ती करनी होती है, बस आते हैं फिर मस्ती करते हैं फिर चले जाते हैं और पूरा टाइम अपने दोस्तों के साथ स्पेंड करते हैं। अभी Jiya Shankar को चाहिए एक लड़का ऐसा जो कि पूरा टाइम उसके पास बैठा रहे। अभी वो तो है Jad Hadid, तो वो Jad Hadid के पास चली गई है, अभी यूज ही तो कर रही है उसको, तो और क्या कर रही है। और मनीषा ने सही बोला है। अभी मनीषा कहना यह है कि इनको, इनको लगता है कि Jad Hadid जो है बहुत स्ट्रांग भी है और Jad Hadid जो है वो एक्चुअली में इसकी वजह से दिख रहा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा तारीफ हुई है। हम बोले तो Jad Hadid मेरी वजह से दिख रहा है क्योंकि इंग्लिश इंग्लिश कौन सुनना चाहेगा। हम जो जब उसको हिंदी में बुलवाते हैं या हिंदी में हम बात करते हैं तभी मज़ा आता है और लोगों ने बोला भी है और मुझे भी लगता है कि लोग मेरे साथ उसको ज़्यादा देखने में पसंद करते होंगे, पर इसने बहुत ज़्यादा भरा हुआ है दिमाग में। जिया बहुत सारे मेरे बारे में, मेरे खिलाफ जो है उसके दिमाग में भरती है। वो चीज़ Fukra Insaan भी एग्री करते हैं कि हाँ उसके दिमाग में तेरे खिलाफ काफ़ी सारी चीज़ें भरी हुई हैं। अब आपका क्या कहना है बताइए ज़रूर। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।